हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। आज स्टडी करते हैं, एक्चुअली हम पीछे जो स्टडी कर रहे थे वो टिश्यू की कर रहे थे, जिसे हम हिस्टोलॉजी कहते हैं। Study of the tissue is known as the histology. Epithelial tissue की हम स्टडी कर चुके थे, मस्कुलर टिश्यू की भी कर चुके थे, कनेक्टिव टिश्यू कर चुके थे। आज हम स्टडी करेंगे nervous tissues की। नर्वस टिश्यू हमारी ह्यूमन body में nervous tissues क्या होते हैं इसे देख लें। तो ये जो nervous tissues होते हैं ये तंत्रिका ऊतक बोले जाते हैं। Nervous tissues मेनली मिलते कहाँ हैं ये पहले हम ये देख लेते हैं। टिश्यू हैं तो नेचुरली ये बने हुए किसके होंगे, सेल्स के बने हुए होंगे। तो जिन सेल्स के ये बने होते हैं उन्हें हम nerve cell कहते हैं। nerve cell को ही हम न्यूरॉन भी कहते हैं, न्यूरॉन्स भी कहते हैं। तो देखिए, nerve tissues is found in the brain, spinal cord and nerves. Nervous tissues जो होते हैं ये पाए जाते हैं ब्रेन में, स्पाइनल कॉर्ड रीढ़ की हड्डी में और नर्व्स में, तंत्रिका तंत्र में। It is responsible, इनके द्वारा होता क्या है, for the coordinating, coordinating connecting करते हुए ये कंट्रोलिंग, कोऑर्डिनेट मतलब एक संदेश को दूसरी जगह पहुंचाना, कंट्रोलिंग कंट्रोल करना, मैनी body एक्टिविटीज़, बहुत सी शरीर की जो एक्टिविटीज हैं उनको कंट्रोल करने के लिए या उनको कोऑर्डिनेट करने के लिए। The cell in neuron tissue, अब जैसे मैंने बताया था cell in neuron neuron tissue है तो ये सेल से बने होंगे, तो जो सेल इनमें होती है that generate, वो क्या करती है, पैदा करती है, generate करती है, एंड कंडक्ट, कंडक्ट माने फ्लो करती है उसका एक जगह से दूसरी जगह, impulses, क्या पैदा करती है, impulses को पैदा करती है। आर कॉल्ड न्यूरॉन्स, जिसे हम न्यूरॉन्स कहते हैं, and nerve cells. These cells have three principal parts. ये जो nerve cell है या न्यूरॉन जो होता है इसके तीन मेन पार्ट होते हैं। एक होता है dendrites, दूसरा होता है cell body और तीसरा होता है axon. तो ये जो आप फिगर देख रहे हैं, राइट फ्रेंड्स, ये फिगर जो देख रहे हैं this is known as the cell body. इसको हम cell body कहते हैं। ये जो आपको चित्र ऐसा करके दिख रहा है, ठीक है, ये cell body कहलाती है। इसके अंदर ये एक न्यूक्लियस होता है और ये बाहर हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स जो निकले हुए हैं, these are known as the dendrites. इधर ये एक आपको लाइनिंग दिख रही है, डबल लाइन सी दिख रही होगी throughout, this is known as the axon. और इसके ऊपर ये स्वान सेल होती हैं जो गोल गोल बनी हुई हैं, और ये माइलिन सीथ यानी कि ये बाहर इसका आवरण सा होता है, एक माइलिन सीथ बोलते हैं इसे हम, जो इसके ऊपर ये रेक्टेंगल टाइप के बने हुए हैं। इधर जब हम आ जाते हैं तो axon टर्मिनल होते हैं ये, यानी कि इसका एंड पार्ट होता है इसका न्यूरॉन टिश्यू का या न्यूरॉन का या nerve cell का एंड पार्ट होता है, तो ये टर्मिनल axon टर्मिनल कहते हैं। ये टर्मिनल, ये वाला पोर्शन फिर यहाँ आके ज्वाइंट होगा, तो इस तरह से ये लंबी की लंबी nerve cell या न्यूरॉन्स मिल करके नर्व टिश्यू बना देते हैं।